Motorola Moto G53 5G। दोस्तों, क्या हमें Moto G53 5G Lena Chahiye 2023 में? अभी फिलहाल ही में ये लॉन्च होगा इंडिया में। क्या हमारे लिए ये वैल्यू फॉर मनी है? क्या हम इसको ले सकते हैं? कुछ लोग क्या करते हैं दोस्तों, डिवाइस को खरीद लेते हैं, उसके बाद में सर पकड़ लेते हैं, बोलते हैं हमने क्यों लिया। तो इसीलिए ये वीडियो आप सबके लिए है, क्या आपको Lena Chahiye या नहीं Lena Chahiye. तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम कनेक्टिविटी के बारे में बात करें तो इंडिया में जो भी 5G band है सभी का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाएगा। बैक आपको प्लास्टिक के साथ में देखने को मिलेगा, साइड में आपको मेटल के फ्रेम देखने को मिल जाएंगे। उसी के साथ में आउट ऑफ the box आपको एंड्रॉइड 13 के साथ में देखने को मिल जाएगा। अगर परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो आपको मिलेगा Qualcomm Snapdragon 480 plus का एक 5G processor. दोस्तों, ना कि ये बहुत अच्छा प्रोसेसर है, ना कि बहुत बुरा प्रोसेसर है, ये एक डिसेंट प्रोसेसर है। डे टू डे टास्क आप आराम से कर पाओगे। अगर कैमरे के बारे में बात करें तो रियर साइड में आपको ड्यूअल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाएगा। 50 मेगापिक्सल प्लस 8 मेगापिक्सल का ultra wide angle plus camera आपको 16 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ में दोस्तों आपको मिलने वाला है 64 GB internal 4 GB RAM, 128 GB internal 4 GB RAM, दो वेरिएंट का आपको इंडिया में देखने को मिलेगा। आपको मिलेगा दोस्तों साइड रियर में फिंगरप्रिंट स्कैनर, उसी के साथ में 5000 मिली एम्पियर की बैटरी जो कि बॉक्स के साथ में आपको देखने को मिलेगा, 18 वाट का चार्जर और हाँ 10 वाट का भी देखने को मिल सकता है, ये कंफर्म नहीं है, लेकिन दोनों में से एक आपको देखने को मिलेगा। अगर डिस्प्ले के बारे में बात करें तो आपको मिलेगा 6.5 इंचेस का एक HD 720 वाला डिस्प्ले देखने को मिलेगा 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में। ना तो ये कोई OLED display है, ना तो P OLED, ना फुल HD, ये एक नॉर्मल 720 वाला डिस्प्ले है। तो डिस्प्ले आप ठीक ठाक ही है, इतना बुरा भी नहीं है। मोटो के जो भी डिस्प्ले होते हैं वो काफी ठीक ही होते हैं, इस प्राइस में आपके लिए सही है। अगर फाइनली बात कर ले दोस्तों कि इसकी प्राइसिंग क्या है और ये हमें Lena Chahiye या नहीं Lena Chahiye, तो दोस्तों देखिए, जो आपको मिलेगा 64 GB 4 GB वाला वेरिएंट वो आपको मिलेगा 11,999 पे, और जो आपको मिलेगा 128 GB internal 4 GB RAM वो आपको मिलेगा 12,999 पे। तो मेरे हिसाब से 12-13 हजार में अगर आपको कोई 5G device चाहिए, वो भी एक अच्छा ब्रांड का, तो आप ये ले सकते हैं, क्योंकि ये स्टॉक एंड्रॉइड के साथ में आता है और आपको 3 साल तक सिक्योरिटी पैच के अपडेट भी देखने को मिलेंगे। एंड्रॉइड OS का अपडेट देगा या नहीं देगा मोटो इस पे ये हम कह नहीं सकते, लेकिन सिक्योरिटी पैच के अपडेट आपको आगे चल के देखने को मिलेंगे। अगर आप कोई स्टॉक एंड्रॉइड का फोन लेना चाहते हो, एक 5G device लेने का सोच रहे हो जो 11, 12, 13 हजार तक में आपको लेना है, तो आप इसमें जा सकते हैं। वरना अगर आपको 15-16 हजार में कोई स्मार्टफोन खरीदना है तो आप दूसरे डिवाइस में जा सकते हैं।